Hey friends, welcome back. तो ये क्या टेक्नोलॉजी है, इन सब के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो मेगानुक्लियसेस एक टेक्नोलॉजी हो गई। जेड एफ एन का फुल फॉर्म होता है zinc finger nuclease technology. TALEN का फुल फॉर्म होता है transcription transcription activator like effectors nucleases. और CRISPR का फुल फॉर्म होता है clustered regularly interspaced short palindromic repeats. Yes, बहुत बड़े बड़े फुल फॉर्म्स हैं बट बहुत ईजी हैं, आप एक बार समझेंगे इनको तो बहुत इजीली आपको समझ में आ जाएगा क्या होती है टेक्नोलॉजी। तो बहुत ही सिंपल फॉर्म में हम इन सब टेक्नोलॉजी को अंडरस्टैंड करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेगानुक्लियसेस की। मेगानुक्लियसेस का वर्ड का मीनिंग क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। तो न्यूक्लियसेस का क्या मीनिंग होता है? न्यूक्लियसेस का मतलब है ये किसी एंजाइम की बात करें, एजेस लास्ट में जहाँ होता है मतलब वो क्या है, एंजाइम है, एंजाइम है या फिर प्रोटीन बोल सकते हो आप, करेक्ट। और न्यूक्लियसेस है मतलब ये क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक, ठीक है। डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक किसमें, डी एन ए के अंदर। तो डी एन ए ये हो गया, तो ये इस तरीके से इसको कट कर देते हैं न्यूक्लियसेस, ये इनका काम होता है। तो जैसे कि ये बीच वाला पोर्शन हट जाएगा तो ये बच जाएगा, ये हो गया डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक। ये काम होता है इनका न्यूक्लियसेस का। अब मेगा क्यों बोल रहे हैं हम? मेगा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये जो मेगानुक्लियसेस होते हैं ये बहुत ही स्पेसिफिक होते हैं। किस चीज़ में, कि ये लार्ज पीस ऑफ डी एन ए को कट करते हैं। तो सम फोर्टीन से लेके फोर्टी बेस पेयर का सीक्वेंस कट करेंगे, बहुत बड़ा सीक्वेंस कट करते हैं जो बहुत ही रेयरली पाया जाता है ऐसे न्यूक्लियसेस, ठीक है। तो इसलिए इनका नाम डाल दिया गया मेगानुक्लियसेस, ओके। अब ये मेगानुक्लियसेस जब डिस्कवर हुए थे, जब बहुत यूज़ में किया गया इन्हें जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी के लिए, लेकिन हुआ क्या कि ये कई बार जो थे ये ऑफ टारगेट पे जाके भी कट कर रहे थे, ठीक है। तो ये हमारे लिए जो जो हम जीन एडिटिंग एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, जीन एडिटिंग रिसर्च करते हैं, उसके लिए ये हमें अच्छा साबित नहीं हो रहा था कि ऑफ टारगेट्स मतलब अगर हमें यहाँ चाहिए कट तो यहाँ ना करके कहीं और जाके कट कर रहा है, तो हमें नहीं चाहिए, वो हमारी स्टडी में प्रॉब्लम दे रहा था। तो ये मेगानुक्लियसेस फिर इतना इफेक्टिव नहीं हुआ, करेक्ट। प्लस बहुत ही कॉस्टली था ये, ठीक है। तो इसके बाद एक नई टेक्नोलॉजी आई और वो थी जिंक फिंगर न्यू। अब इसको भी हम न्यूक्लियस बोल रहे हैं, मतलब ये भी क्या है, एक एंजाइम है जो डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक प्रोड्यूस कर रहा है, पहली चीज़। और जिंक फिंगर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये इसका जो प्रोटीन, इस एंजाइम का, एंजाइम क्या है, प्रोटीन होते हैं, तो इस प्रोटीन का जो कन्फर्मेशनल स्ट्रक्चर है वो इस तरीके से है कि ये जिंक आयन जो होते हैं उसके चारों तरफ प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो जिंक आयन हमें पता है पॉजिटिव चार्ज है और डी एन ए क्या है, नेगेटिवली चार्ज, तो इनकी बाइंडिंग बहुत अच्छी होगी। तो बेसिकली जिंक फिंगर न्यूक्लियस जो होता है वो दो डोमेन का बना होता है, एक होता है डी एन ए बाइंडिंग डोमेन Okay, D N A binding domain, और दूसरा होता है हमारा क्लीवेज डोमेन, क्योंकि न्यूक्लियस का काम है तो क्लीवेज तो करेगा ही ऑब्वियसली, वही इसीलिए चाहिए हमें एडिटिंग के लिए, तो तो क्लीवेज डोमेन हो गया। एक हो गया डी एन ए बाइंडिंग डोमेन, एक हो गया क्लीवेज डोमेन। तो जिंक आयन जहाँ पे प्रेजेंट है जिस प्रोटीन कंफर्मेशन में, वो तो हो जाएगा डी एन ए बाइंडिंग, क्योंकि अच्छी एफिनिटी होगी उसकी डी एन ए के साथ, करेक्ट, जिंक फिंगर। तो ये हो गया हमारा डी एन ए बाइंडिंग डोमेन। अब ये जो जिंक फिंगर होते हैं, एक जिंक फिंगर जो होता है वो थ्री न्यूक्लियोटाइड्स को या थ्री बेस पेयर्स को रिकॉग्नाइज करता है। तो मान लीजिए यहाँ पे वन टू थ्री ये हो गया, वन टू थ्री। थोड़ा सा बड़ा मैं आपको बना के दिखाती हूँ, will go to the next one. Okay, तो ये मान लीजिए ये हो गया हमारा डी एन ए, ओके, और ये हो गए तीन न्यूक्लियोटाइड। तो यहाँ पे ए टी, let suppose ये एक सीक्वेंस है, तो अभी क्या होगा, थ्री न्यूक्लियोटाइड, ये जो थ्री न्यूक्लियोटाइड है ए टी जी, इसको एक जिंक फिंगर रिकॉग्नाइज करेगा। ऐसे ही दूसरा जिंक फिंगर जो है वो let suppose इस इस तीन न्यूक्लियोटाइड को रिकॉग्नाइज करेगा, टी टी जी को, तो ये जिंक फिंगर टू हो गया। तो हर जिंक फिंगर बेसिकली एक जिंक फिंगर किसको रिकॉग्नाइज कर रहा है, थ्री बेस पेयर्स को, ठीक है। तो टू जिंक फिंगर कितनों को किसको रिकॉग्नाइज करेंगे, सिक्स बेस पेयर को। ऐसे अगर हमें कोई एक सीक्वेंस अगर हमने हमें चाहिए कि ऑलमोस्ट नाइन बेस पेयर्स का हो, तो हमें कितने जिंक फिंगर चाहिए होंगे, ये वन टू और, तो हमें कितने जिंक फिंगर चाहिए अभी, थ्री जिंक फिंगर, राइट। तो इस तरीके से आपका डिपेंड करेगा कि कितने न्यूक्लियोटाइड का बेस स्पेसिफिक सीक्वेंस आपको रिकॉग्नाइज करा के उस न्यूक्लियस से कट करवाना है, ठीक है, डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक उसके पास करवाना है, तो वो डिपेंड करेगा कि कितने जिंक फिंगर आपको चाहिए होंगे। तो ये आपके इस तरीके से कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो जाएगा, ये डी एन ए बाइंडिंग डोमेन हो गए, और इसके पास होगा हमारा एक क्लीवेज डोमेन जो किसका बना होगा, half portion of F O C one का। अब half portion of F O C one, F O C one क्या होता है, एक रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का काम क्या होता है, रिकॉग्नाइज करना एक पर्टिकुलर साइट पे और क्लीव कर देना। ये फॉक वन जो होता है ये जो होता है नॉन स्पेसिफिक इन नेचर होता है। नॉन स्पेसिफिक मतलब कहीं पे भी जाके कट करेगा। अब इसको क्या करेंगे, इसलिए हम हाफ पोर्शन ही लेंगे इसका, और हाफ पोर्शन दूसरा वाला हम कहाँ लेंगे, दूसरी साइड पे। तो यहाँ पे एक और हाफ पोर्शन इसका फॉक वन का वो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी मान लीजिए आप सीक्वेंस है, ठीक है, तो जिंक फिंगर यहाँ पे भी प्रेजेंट है सेम उसी तरीके से, और तीन तीन न्यूक्लियोटाइड ही रिकॉग्नाइज करेंगे, ठीक है। तो let's suppose यहाँ पे भी प्रेजेंट है। अब क्या होगा, जहाँ पे भी ये फॉक वन फॉक वन का जो हाफ पोर्शन है वो अलाइन हो जाएंगे, वहाँ पे आके ये डाइमर फॉर्म कर लेते हैं फॉक वन। जैसे ये डाइमर फॉर्म करेंगे ये फॉक वन एक्टिव हो जाता है, ओके, एक्टिव हो जाएगा तो इसका काम क्या होगा, कट करना, तो ये यहाँ पे क्लीवेज प्रोड्यूस कर देगा और ये पोर्शन यहाँ से हट जाएगा। तो फाइनली हमें क्या मिल जाएगा, ये पोर्शन और ये पोर्शन, बीच का पोर्शन ये गया, ठीक है, ये इस तरीके से हमें मिल जाएगा। तो ये डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक प्रोड्यूस होगा। तो ये ये किसने प्रोड्यूस किया, जेड एफ एन ने, हमारे Zinc Finger Nuclease ने। तो इस तरीके से करता है Zinc Finger Nuclease हमारा काम। तो यहाँ आप इमेज में देख सकते हो ये एक ट्रिपलेट है, थ्री न्यूक्लियोटाइड है जिसको Z Z F one recognise कर रहा है, फिर ये इसको जेड एफ टू कर रहा है, फिर जिंक फिंगर थ्री इसको रिकॉग्नाइज कर रहा है। तो ऐसे नाइन बेस पेयर्स लिए हमने स्पेसिफिक, जो तीन जिंक फिंगर से रिकॉग्नाइज हो रहा है। और ये हाफ पोर्शन फॉक वन का, ये हाफ पोर्शन फॉक वन का अगेन है, अलाइन हुए, डायमर फॉर्मेशन हुआ, यहाँ से इसने इसको कट कर दिया पोर्शन को, तो डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक प्रोड्यूस हो गया। इस तरीके से Zinc Finger Nuclease काम करता है gene editing technique में।